Khushi boutique Channel को सब्सक्राइब कीजिए, घंटी दबाइए, ऑल पे क्लिक कीजिए लेटेस्ट डिज़ाइन के video सबसे पहले देखने के लिए।
Main Sharmila fageriya, aap dekh rahe Hain Khushi boutique. आज मैं आपको पोंचे में foam लगाना बताऊंगी। तो इसके साथ मैं आपको 3 बातें बताने वाली हूँ। जो हम पोंचा बनाते हैं तो उसमें झोल आ जाती है foam लगाने से। तो देखिए, सबसे पहले मैं आपको दिखा देती हूँ कि मैंने ये 2 कली ज्वाइंट कर ली है, इसमें मैंने 4 कली कटिंग की है। पहली बात, हमें ये पहले कपड़ा लगाना चाहिए, यहाँ पे foam नहीं लगानी चाहिए। पहले हम इस कपड़े को ज्वाइंट करेंगे। यहाँ पे हम foam रखेंगे तो जैसे foam थोड़ी सी एक्स्ट्रा लंबी हो जाएगी, खिंच जाएगी, तो इसके लिए हम यहाँ पे foam नहीं रखेंगे। इसको हम सीधा करके यहाँ पे सिलाई लगाएंगे। दूसरी बात मैं आपको बताने वाली हूँ कि जैसे हमने ये foam कटिंग की है पोंचे के लिए, इसको हमें तिरछा कटिंग करना चाहिए इस तरीके से। अब हम इसको इसके नीचे रखेंगे कपड़े के और यहाँ पे सिलाई लगाएंगे। ध्यान रहे कि ये जैसे इस सिलाई से थोड़ी सी आगे होनी चाहिए। यहाँ पे इसके ऊपर हम सिलाई लगा लेंगे। इसके ऊपर की साइड कपड़ा ज़रूरी है foam के, नीचे की साइड हो या ना हो कोई फ़र्क नहीं पड़ता। अब हम इस पे यहाँ पे चेक कर लेंगे कि ये foam हमारी कहाँ तक है। इसके ऊपर हम सिलाई लगा लेंगे। तीसरी बात मैं आपको अब बताऊंगी, इसको सीधा करके ये देखिए foam मैंने लगाई है तो ये नीचे वाला कपड़ा हमें नहीं दिखना चाहिए। अब मैं यहाँ पे सिलाई लगा देती हूँ। यहाँ पे कोई कपड़ा नहीं दिख रहा है, तो देखिए वो कपड़ा हमें नहीं दिख रहा है तो ये बाहर की साइड नहीं आएगा। यहाँ पे बहुत अच्छी फिनिशिंग आएगी, ये नीचे वाला कपड़ा बाहर नहीं आएगा। यहाँ पे मैं एक सिलाई लगा लेती हूँ एक पैर की जगह छोड़ के। तो इस तरीके से आप भी अपनी पोंचे में foam लगाएंगे तो कोई भी झोल नहीं आएगा। तो देखिए एक सिलाई मैं यहाँ पे लगा लेती हूँ।
यहाँ पे सिलाई लगानी है, जैसे जहाँ तक हमारी फोम है, हाथ के इशारे से हमें पता लग जाएगा कि यहाँ तक हमारी फोम है, वहीं तक हमें सिलाई लगानी है। तो आप देख सकते हैं पोंचे में बिल्कुल भी झोल नहीं आई है, बहुत सुंदर फिनिशिंग आई है। अब मैं इसमें जो भी डिज़ाइन डालना चाहती हूँ डाल सकती हूँ और आप भी अपने पोंचे में जो डिज़ाइन बनाना चाहते हैं वो बना सकते हैं। तो देखिए पोंचा कितना सुंदर बना है। इस तरीके से आप भी अपनी सलवार का पोंचा बना सकते हैं। video पसंद आया तो लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब ज़रूर से कर लीजिएगा। video देखने के लिए धन्यवाद। मैं मिलती हूँ आपको अगले video में।